अस्सलाम वालेकुम। Voltaic cell और galvanic cell, ये आज हमारे पास टॉपिक है। कोशिश करेंगे इस टॉपिक को अच्छे तरीके से कवर कर लें। इसमें जो मेन मेन चीज़ें आज हमने डिस्कस करनी है वो है voltaic cell होता क्या है, इसकी चंद एक एग्जांपल्स, इसकी कंस्ट्रक्शन कैसी है, working कैसी है, इसके जो पार्ट्स होंगे हर एक पार्ट को एक्सप्लेन करेंगे। सो, सबसे पहली बात हमारे पास voltaic cell होता क्या है। याद रखिए हमारे पास दो तरह के cell होते हैं। एक ऐसा cell होता है जिसमें हम करंट देते हैं, उसमें कोई ना कोई केमिकल रिएक्शन होता है, यानी कि इलेक्ट्रिसिटी देने के बाद, इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करने के बाद कोई ना कोई केमिकल रिएक्शन होता है, केमिकल रिएक्शन होता है। इस तरह के cell को हम electrolytic cell का नाम दिया था। इस तरह के cell को क्या नाम दिया था? Electrolytic cell, lytic cell. और जो हमने प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर अच्छे तरीके से डिस्कस कर लिया है कि करंट गुजारते थे, करंट गुजारने के बाद कोई ना कोई केमिकल रिएक्शन होता था। इस तरह के cell को हमने electrolytic cell का नाम दिया। उसकी कुछ एग्जाम्पल भी पढ़ी थी, जिस तरह के डाउन cell, नेल्सन cell, ये चंद एक चीज़ें हम पीछे पढ़ चुके हैं। अब सेकंड तरह को जैसे हमारे पास cell है, इसमें केमिकल रिएक्शन होता है। केमिकल रिएक्शन के नतीजे में इलेक्ट्रिसिटी पैदा होती है, यानी करंट पैदा होता है केमिकल रिएक्शन के होने से। सही है। यहाँ पे क्या होता है, नेक्स्ट हमारे पास इलेक्ट्रिसिटी पैदा होती है, इलेक्ट्रिसिटी। तो इस तरह के हमारे पास जो cell होता है इसको हम नाम देते हैं voltaic cell और galvanic cell, voltaic cell. अच्छा, ये थोड़ा सा अजीब है क्योंकि हम घर में ये नहीं कर सकते, बाज़ दफ़ा हमें यही लगता है, लेकिन इसको आप घर में भी परफॉर्म कर सकते हैं। मैं एक सिंपल सा एक्सपेरिमेंट बता, बताता हूँ, तो आप ये वाला एक्सपेरिमेंट घर में भी परफॉर्म किया जा सकता है। ये यानी कि एक ऐसा cell बना सकते हैं जिसके अंदर केमिकल रिएक्शन होगा और उसके नतीजे में थोड़ी बहुत अमाउंट में करंट पैदा हो रहा होता है। तो वो किस तरह बनाया जा सकता है, मैं आपको सिंपल सा एक एक्सपेरिमेंट बना बताता हूँ। मैं कुछ अर्सा पहले एक छठी सातवीं की किताब थी, वहाँ पे पढ़ रहा था, तो वहाँ पे मुझे ये एक्सपेरिमेंट मिला। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग एक्सपेरिमेंट था। तो आपने करना क्या है कि आपको एक लीमू चाहिए, ये सारी की सारी चीज़ें ईजिली अवेलेबल होंगी। एक लीमू ले लेना है, ये हमारे पास क्या है, लेमन। इसको ना दरमियान से काट लेना है, दो हिस्सों में डिवाइड कर देना है। एक पीस आपने ले लेना है, ये मैंने एक पीस ले लिया नींबू का, ये मेरे पास क्या आ गया, एक पीस आ गया नींबू का। अब इसके बाद आपको दो तरह की तारें चाहिए। एक चाहिए कॉपर की वायर, कॉपर की वायर लेके यहाँ पर लगा देना एक साइड पे, सही है। ये हमारे पास क्या है, copper wire, copper wire. Copper wire आसानी से मिल जाती है, जो घरों के अंदर तार इस्तेमाल की जाती है वो कॉपर की होती है, तांबे की होती है। कॉपर का आम ज़बान के अंदर तांबा कहते हैं। और जो सेकंड वायर है ये थोड़ी सी मुश्किल मिलती है, ये होती है जिंक।
सेकंड जो वायर आपने लेनी है ये जिंक की वायर ले लेनी है और दूसरी वायर यहाँ पर लगा देनी है। दोनों को ना एक छोटी सी बल्बी के साथ, कोई भी छोटा सा बल्ब ले लें, सही है, वो छोटी सी बल्बी के साथ कनेक्ट कर देना है। अब जैसे कनेक्ट करोगे इसमें थोड़ी बहुत लाइट पैदा होनी शुरू हो जाएगी। मैं ये नहीं कहता कि बहुत ज़्यादा लाइट पैदा होगी, लेकिन नहीं, थोड़ी सी लाइट पैदा होगी जितना लीमू के अंदर होगा। यहाँ पर असल में कॉपर और जिंक के दरमियान में केमिकल रिएक्शन होता है, इलेक्ट्रॉन का फ्लो होता है, जिसकी वजह से करंट पैदा होता है। और ये भी याद रखिए, आप अच्छे तरीके से पढ़ चुके होंगे कि करंट पैदा क्यों होता है, करंट पैदा ही क्यों होता है। करंट पैदा होता है due to the flow of electron, due to the flow of electron. ये फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन की वजह से पैदा होता है, फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन। ये चीज़ हमने यहाँ पर पढ़नी है, इसे मैं बेसिक बेसिक चीज़ें सारी बताता जा रहा हूँ। तो ये वाला एक्सपेरिमेंट आप घर में भी कर सकते हैं कि voltaic cell और galvanic cell बना सकते हैं, जिसमें केमिकल रिएक्शन होगा। केमिकल रिएक्शन होने के नतीजे में हमारे पास करंट पैदा होता है। अब बात कर लेते हैं डेफिनेशन की। जो हमारे पास मेन चीज़ें स्टार्ट हो रही हैं, जो हमारे पढ़ने के रिलेटेड होंगी, वो यहाँ से होंगी। सबसे पहले डेफिनेशन देख लेते हैं। The cell, ये ऐसा cell है, the cell in which spontaneous redox reaction, in which जिसमें, in which spontaneous, spontaneous redox reaction is used, spontaneous redox reaction is used, reaction is used to produce, जिसमें स्पॉन्टेनियस रिडॉक्स रिएक्शन को हम इस्तेमाल कर रहे होते हैं पैदा करने के लिए, to produce electric current, electric current पैदा करने के लिए इस्तेमाल कर रहे होते हैं इलेक्ट्रिक करंट। इसको हम नाम देते हैं is called, is called voltaic cell और galvanic cell. इसको हम voltaic cell या galvanic cell का नाम दे रहे होते हैं, यानी कि ऐसा cell जिसके अंदर स्पॉन्टेनियस रिडॉक्स रिएक्शन होता है और इसके नतीजे में इलेक्ट्रिक करंट बने, इस तरह के cell को हम voltaic cell का नाम दे रहे होते हैं। अब इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट चीज़ आ जाती है इसकी एग्जाम्पल्स। चंद एक एग्जाम्पल्स देख लें। एग्जाम्पल ये ज़्यादातर इंपॉर्टेंट होती है एमसीक्यू के हवाले से, तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले जो हमारे पास एग्जाम्पल आ जाती है वो है Daniell cell. Daniell cell, Daniell cell साइंसदान का नाम है जिसने cell को बनाया है। इसके बाद nickel cadmium cell, nickel cadmium cell, देखो निकेट cell भी कह देते हैं। इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट एग्जांपल है fuel cell, fuel cell. Next हमारे पास एक और एग्जांपल ले लें, जिंक कॉपर, जो कि अभी हमने डिस्कस भी करना है, जिंक कॉपर cell. असल में हमने जो यहाँ पे अच्छे तरीके से डिस्कस करेंगे वो जिंक कॉपर cell है। इसी की कंस्ट्रक्शन देखेंगे, working देखेंगे। अगर एक cell आपको समझ आ जाता है तो बाकी cell भी आप इजीली बना सकते हैं, इजीली इनको चला सकते हैं। बाकी हर एक cell की एक्सप्लेनेशन करेंगे, निकल कैडमियम cell भी पढ़ेंगे, फ्यूल cell भी पढ़ेंगे, हर एक cell के बारे में हम सारी की सारी डिटेल पढ़ेंगे। सो let's start कि हमारे पास working कंस्ट्रक्शन देख लेते हैं सबसे पहले कि आपका जो cell है ये बनता किस तरह है। Construction, अगर कंस्ट्रक्शन की बात की जाए तो अगर आप cell बनाना चाहते हैं लैब के अंदर तो सबसे पहले आपको कोई ना कोई ग्लास की बनी हुई चीज़ चाहिए। देखिए ये एक बीकर है, मैं बता देता हूँ ये किन किन चीज़ों के बने हो सकते हैं। ज़रूरी नहीं है ग्लास का बनाओ, ये आपको एक टैंक चाहिए। ये क्या हमारे पास टैंक चाहिए। टैंक किन किन चीज़ों का बना हो सकता है? टैंक आपका बना हो सकता है पहले नंबर पे ग्लास का, जो यूजुअली हम इस्तेमाल करते हैं। इसके बाद ये वुड का भी बना हो सकता है, लकड़ी का भी बना हो सकता है, और थर्ड नंबर पे हमारे पास सीमेंट का भी बना हो सकता है। यानी कि आपने एक ऐसी चीज़ लेनी है जिसमें से करंट ना गुजरे, बस ये बात ध्यान में रखिएगा। टैंक आपने उस चीज़ का बनाना है जिसमें से करंट ना गुजर सकता हो। इसके बाद आपने पहले नंबर पर हमें चाहिए टैंक, सेकंड नंबर पे दो मेटल की पत्तियाँ चाहिए। वैसे हमें एक टैंक नहीं, ये तो अभी एक टैंक की बात बता रहा हूँ ना, मेटल की दो पत्तियाँ चाहिए क्योंकि दोनों टैंक के अंदर लगानी होती है। एक टैंक मैं इस साइड बना लेता हूँ साथ ही, दोनों टैंक एक जैसे ही होने चाहिए। या बीकर ले लो, ये टैंक, टैंक का मतलब यही है कि आपके पास कोई बीकर नुमा चीज़, ग्लास ले लो, वो आपकी मर्ज़ी है। ये मैंने दूसरा टैंक ले लिया। अब इस टैंक के अंदर मैंने इलेक्ट्रोड लगा लिया कॉपर का। ये मैंने क्या किया, कॉपर का इलेक्ट्रोड लगा दिया, ये वाला। ये क्या है हमारे पास, कॉपर इलेक्ट्रोड। याद रखिएगा अभी मैं कोई नाम नहीं दे रहा कि ये एनोड है या कैथोड, मैंने सिर्फ कॉपर इलेक्ट्रोड का है। सही, मेटल की किसी भी पतरी को आप इलेक्ट्रोड का नाम दे सकते हैं, जिसको आपने बैटरी के साथ या किसी भी चीज़ के साथ कनेक्ट करना हो तो उसको हम इलेक्ट्रोड का नाम दिया जा सकता है। और इस साइड पे, इसी साइड में मैंने सोल्यूशन इस्तेमाल किया वन मोलर कॉपर सल्फेट। आपने जो इलेक्ट्रोड इस्तेमाल किया ना, यहाँ पे याद रखिएगा जो भी इलेक्ट्रोड आप इस्तेमाल करो उसी के, ये देखो कॉपर का किया, उसी का साल्ट का सोल्यूशन लेना है, उसी के साल्ट का इलेक्ट्रोलाइट लेना। मसलन कॉपर है तो कॉपर सल्फेट लोगे, कॉपर क्लोराइड ले लो, कॉपर कार नाइट्राइड ले लो, वो आपकी मर्जी, जो मर्जी कॉपर हो, लेकिन उसी का इलेक्ट्रोलाइट होना चाहिए और उसकी कंसंट्रेशन होनी चाहिए वन मोलर। अब नेक्स्ट चीज़ हमारे पास यहाँ पे क्या है, one molar copper sulphate solution, copper sulphate solution लेना है। ले जी, ये आपका हाफ cell, ये हम भी हमने बात की है हाफ cell की, ये पूरा मिलकर हमारे पास एक cell बनता है। इतने की बात करोगे हाफ cell है, ये सेकंड हाफ cell है। इसको क्या नाम दोगे, इतने हिस्से को आप हाफ cell का नाम दे रहे होते हो। क्या नाम दे रहे होते हैं, हाफ cell के। ये हमारे पास आधा cell है, आधा cell इस साइड पे होगा। इसके बाद नेक्स्ट चीज़ होगी, इस साइड पे आपने यूज़ करना है इलेक्ट्रोड जिंक का। इस साइड मैंने कॉपर का इलेक्ट्रोड यूज़ कर लिया है, और इस साइड पे आप जिंक का इलेक्ट्रोड यूज़ करोगे। ये मैं कर रहा हूँ जिंक मेटल का, जिंक मेटल। अच्छा, जिंक मेटल कभी नहीं देखी ना, मैं आपको एक सिंपल सी बात बताता हूँ, आपने ये देखी होगी, पाँच रुपये का cell मिलता है जो रिमोट के अंदर, या पाँच सात या दस रुपये का मिलेगा जो रिमोट के अंदर डालते हैं, उसका जो बाहर वाली कवरिंग होती है ना वो जिंक की बनी होती है। वो हमारे पास जो मेटल होती है वो जिंक होती है। आपने जिंक मेटल का इलेक्ट्रोड लेना है। इलेक्ट्रोड लेने के बाद यहाँ पे मैंने जिस तरह कहा है कि आप जिस चीज़ का इलेक्ट्रोड लोगे उसी के साल्ट का इलेक्ट्रोलाइट लेना है। जिंक है, जिंक सल्फेट में यहाँ पे इलेक्ट्रोलाइट लूँगा। और कितना कंसंट्रेशन का लेना है मैंने, वन मोलर कंसंट्रेशन का इलेक्ट्रोलाइट लूँगा और मैंने इसको यहाँ भर दिया। ये क्या है हमारे पास, वन मोलर जिंक सल्फेट, सही है, एक मोलर सोल्यूशन लिया है जिंक सल्फेट का। अब इन दोनों को ना मैंने जोड़ देना होता है एक वायर के साथ, और वायर में ना यहाँ पे कुछ छोटी सी बल्ब भी वगैरह लगा देते हैं ताकि पता चल जाए, या गैल्वानोमीटर वोल्ट मीटर लगा दो, गैल्वानोमीटर लगा दो। चलो जी मैं यहाँ पे गैल्वानोमीटर लगा देता हूँ। मैंने यहाँ पे गैल्वानोमीटर लगा दिया है। गैल्वानोमीटर में कुछ ना कुछ रीडिंग्स होंगी, यहाँ पे ज़ीरो माइनस वन टू, यहाँ पे कुछ ना कुछ रीडिंग्स होंगी। इसको यहाँ पे आके मैंने इसके साथ कनेक्ट कर दिया, यानी कि दोनों को आपस में कनेक्ट कर दिया। जैसे ही मैंने कनेक्ट किया तो पता चला यहाँ पे कुछ ना कुछ रीडिंग शो हो रही है, मतलब यहाँ पे कुछ ना कुछ करंट पैदा हो रहा है। तो ये किस तरह करंट पैदा हो रहा है, कौन से केमिकल रिएक्शन हो रहा है, वो अभी देखते हैं। सही। और मैंने चीज़ एक नोट की कि ये करंट थोड़ी देर के लिए पैदा बंद हो गया। फिर मैंने कहा जी यहाँ पे कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ है जिसकी वजह से करंट बंद हुआ है। वो ये हुआ है कि यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकल के इस साइड की तरफ जाते रहे, वो सारे के सारे यहाँ पे जाके जमा हो गए। हम चाहते हैं कि इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आके जमा ना हो बल्कि चलते रहें तो करंट पैदा हो, क्योंकि मूवमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉन की वजह से करंट पैदा होता है। सो यहाँ से इलेक्ट्रॉन यहाँ पे जाएँ, यहाँ से कोई चीज़ ऐसी हो जो यहाँ से इलेक्ट्रॉन उठाए यहाँ पे फेंक दें। तो हमने यहाँ पे यूज़ की साल्ट ब्रिज। क्या चीज़ यूज़ की है? साल्ट ब्रिज यूज़ की है। साल्ट ब्रिज हमारे पास शीशे की बनी हुई होती है इस तरह की। ये क्या करती है? इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी कायम रखती है दोनों सेल्स के दरमियान में। ये मेरे पास क्या है? साल्ट ब्रिज है। ये मेरे पास साल्ट ब्रिज। आप साल्ट ब्रिज को साल्ट ब्रिज क्यों कहते हैं ये भी देखेंगे। चलो जी, ये हमारे पास आ गई है। अब ये हमने साल्ट ब्रिज लगा दिया है। साल्ट ब्रिज का काम ये होता है कि इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी को कायम करती है, मतलब चार्ज अकामुलेशन से प्रिवेंट करती है, यहाँ पे चार्ज जमा नहीं होने देगी। ठीक, और एक गैल्वानोमीटर लगा दिया है। गैल्वानोमीटर का काम होता है कि कहीं पे कोई करंट पैदा हो रहा है थोड़ी सी मिकदार में, तो उसकी डिटेक्शन के लिए हम गैल्वानोमीटर का इस्तेमाल कर रहे होते हैं। अब बात कर लेते हैं कंस्ट्रक्शन की कि ये हमारे पास पूरे के पूरे जो cell हमने बनाया है इसके अंदर कौन कौन सी चीज़ें इस्तेमाल हुई हैं, बता तो दी हैं सारी की सारी। अब इसको लिखना किस तरह है, ये बात हम इस तरह से स्टार्ट करेंगे कि जो हमारे पास voltaic cell या फिर galvanic cell दोनों वर्ड इस्तेमाल कर सकते हो। तो ये अगर पेपर के अंदर voltaic cell अकेला आ जाता है तो मतलब यही है, galvanic cell पूछ लेता है तो भी मतलब यही है। सो ये voltaic cell is consist of, voltaic cell is consist of, voltaic cell मुश्तमिल होता है, कंसिस्ट ऑफ किन किन चीज़ों पे मुश्तमिल होता है। पहले नंबर पे हमारे पास जो यहाँ पे चीज़ आती है वो है जी टू हाफ सेल्स। ये एक हाफ सेल है, सेकंड हाफ सेल ये वाला है, सही है। Two half cells, half cells, सही है। इसमें से एक हाफ सेल के अंदर क्या है जी, कॉपर को हमने डिप किया कॉपर सल्फेट के वन मोलर सोल्यूशन के अंदर। ये चेक करो, कॉपर को कॉपर सल्फेट के वन मोलर सोल्यूशन के अंदर डिप किया हुआ है। In one half cell, in one half cell, एक हाफ सेल में half cell copper is dipped, copper is dipped, copper को डिप कर रखा है, डुबो रखा है in one molar solution of copper sulphate, one molar solution of copper sulphate, copper sulphate के वन मोलर सोल्यूशन में डुबो रखा है। इसके बाद जो सेकंड हाफ सेल है इसमें हमने जिंक मेटल को या जिंक इलेक्ट्रोड को जिंक सल्फेट के सोल्यूशन के अंदर डिप कर रखा है। In second half cell, in second half cell zinc is dipped, zinc is dipped, zinc को हमने डुबो रखा है in one molar solution of, one molar solution of zinc sulphate, zinc sulphate के वन मोलर सोल्यूशन के अंदर डिप कर रखा है। जो थर्ड चीज़ आ जाती है, एक गैल्वेनोमीटर यूज़ किया हुआ है for the detection of electric current. Galvanometer is used, galvanometer is used, galvanometer को हम इस्तेमाल कर, अ, करते हैं for the detection of, for the detection, detection के लिए किस चीज़ की डिटेक्शन के लिए, detection of electric current, electric current, electric current की डिटेक्शन के लिए हम इस्तेमाल कर रहे होते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट चीज़ हमारे पास आ जाती है वो है जी साल्ट ब्रिज। साल्ट ब्रिज को इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी को कायम रखने के लिए हम इस्तेमाल कर रहे होते हैं। Salt bridge is used, salt bridge is used, salt bridge को हम इस्तेमाल कर रहे होते हैं used to maintain, to maintain, maintain होता है कायम रखने के लिए, maintain electrical neutrality, electrical neutrality, electrical neutrality को कायम करने के लिए ताकि चार्ज कहीं पर अकामुलेट ना हो, इसके लिए हम इस्तेमाल कर रहे होते हैं। लो जी, ये वाली चीज़ थी हमारे पास कंस्ट्रक्शन। अब इसके बाद हमारे पास जो नेक्स्ट चीज़ आ जाती है वो इसकी रिप्रेजेंटेशन है। देखो हमारे पास सारी की सारी चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई हैं, इसको रिप्रेजेंट किस तरह करना है सही वो चीज़ चेक कर लेते हैं। अब इसकी रिप्रेजेंटेशन बिल्कुल ईजी है। मेन जो चीज़ होती है रिप्रेजेंटेशन की, ये चेक करना है कि रिप्रेजेंटेशन, अच्छा, रिप्रेजेंटेशन बेशक आप इस साइड से इस cell से इस साइड cell की तरफ चले जाओ, यानी कि कॉपर, फिर क्या आ जाए हमारे पास वन मोल सोल्यूशन कॉपर सल्फेट का, फिर दरमियान में साल्ट ब्रिज लगा रखी है, इस साइड पर कॉपर सल्फेट जिंक सल्फेट का सोल्यूशन है, बाद में जिंक मेटल है। या फिर इस साइड से इस साइड की तरफ आ जाओ, मैं लेके चलूँगा इस साइड से इस साइड की तरफ। तो सबसे पहले देखो हमारे पास जिंक का इलेक्ट्रोड है। सबसे पहले हमारे पास क्या है, जिंक का इलेक्ट्रोड है। यहाँ पे स्लैश से डालूंगा, स्लैश का मतलब है ये कॉन्टैक्ट है, ये जुड़ा हुआ है किस चीज़ के साथ, सोल्यूशन के साथ। किस चीज़ के सोल्यूशन के साथ, one molar zinc sulphate solution के साथ। जब वन मोलर जिंक सल्फेट की बात करता हूँ तो इसमें जिंक प्लस टू आयंस होंगे, वो भी पानी के अंदर एक्वस, और ये सोल्यूशन है हमारे पास वन मोलर। कितना सोल्यूशन है हमारे पास यहाँ पे, वन मोलर जिंक सल्फेट का सोल्यूशन है। अब इसके बाद दरमियान में दो इस तरह लाइनें लगानी होती हैं, ये असल में दो लाइनें रिप्रेजेंट करती हैं साल्ट ब्रिज को। ये वाला मैंने हाफ cell, इस हाफ cell के सारे के सारा बायोडाटा यहाँ पे निकाल निकाल के लिख लिया है कि जिंक मेटल इन कॉन्टैक्ट है जिंक आयन के, जो कि वन मोलर हमने सोल्यूशन लिया हुआ है। इसके बाद दरमियान में दो लाइनें लगाने का मत-, म-, जो मतलब होता है वो है हमारे पास साल्ट ब्रिज, जो दोनों हाफ cell को आपस में जोड़ रही है। इसके बाद सेकंड हाफ cell में देख लो हमारे पास नेक्स्ट चीज़, इसके बाद जाने के बाद जो नेक्स्ट चीज़ आती है वो है कॉपर सल्फेट का सोल्यूशन, यानी कि यहाँ पे हमारे पास कॉपर आयंस होंगे, प्लस टू आयंस होंगे, वो भी एक्वस फॉर्म में, और ये भी वन मोलर होगा। ये भी कितना होगा हमारे पास वन मोलर। और लास्ट में हमारे पास चीज़ आ जाती है कॉपर, यहाँ पे इस तरह का ये चीज़ इन कॉन्टैक्ट है कॉपर के साथ। ये इस cell की रिप्रेजेंटेशन है। इसी तरह आप किसी भी cell की रिप्रेजेंटेशन कर सकते हो, क्योंकि दो हाफ cell पर मुश्तमिल होगा। आपने एक साइड से शुरू करना है, दूसरी साइड पर चले जाना है, जो जो चीज़ आपको नज़र आती जाए वहाँ पे आप इस चीज़ को देख के आप इसकी रिप्रेजेंटेशन लिख सकते हो। Galvanic cell की कंस्ट्रक्शन जो कि हमने पीछे डिस्कस कर ली है सारी की सारी। अब हम बात करेंगे galvanic cell वर्क किस तरह करता है। अब यहाँ पे ना याद रखिएगा, मेटल जो होती हैं ना वो इलेक्ट्रोपॉजिटिव होती हैं। पहली बात यह कि मेटल जितनी भी होती हैं, metals are electropositive element, metal are electropositive elements. जितने भी मेटल्स हैं ये मेटल इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट्स होते हैं, मतलब हमेशा इलेक्ट्रॉन लूज़ करने की सलाहियत रखती हैं। हमेशा मेटल क्या करती हैं, इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रोपॉजिटिव का मतलब है इलेक्ट्रॉन को लूज़ करके अपने ऊपर पॉजिटिव चार्ज ले आए। हमेशा मेटल के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आपको नजर आएगा, जिस तरह एम जी प्लस टू है, एम जी प्लस टू है, जिंक प्लस टू है, सही है, एन ए प्लस वन है। हमेशा मेटल के ऊपर प्लस चार्ज आता है। क्यों आता है? क्योंकि इसने इलेक्ट्रॉन लूज़ करने हैं और अपने ऊपर पॉजिटिव चार्ज लेके आना है। ज़रूरी नहीं है अगर दो मेटल का कंपैरिजन कर रहे हो तो एक मेटल अगर इलेक्ट्रॉन लूज़ कर रहा है तो ज़रूरी नहीं दूसरा मेटल भी इसके साथ इलेक्ट्रॉन लूज़ करें। ये भी पॉसिबिलिटी है कि एक मेटल इलेक्ट्रॉन लूज़ कर रहा है तो दूसरा आयन, दूसरी मेटल का आयन इलेक्ट्रॉन गेन कर ले। अब देखो मैंने जो प्रीवियस लेक्चर के अंदर कंस्ट्रक्शन सारी की सारी पढ़ ली थी, अब बात करते हैं working की। अगर वन मोल जिंक सल्फेट का सोल्यूशन इस्तेमाल कर रहा हूँ तो इसमें दो आयन्स पैदा होंगे, क्योंकि सोल्यूशन है इसमें एक Z N plus two ion पैदा होगा और साथ में सल्फेट आयन पैदा होगा।
इसी तरह हमारे पास यहाँ पे अगर बात करते हो तो मैंने कॉपर सल्फेट का सोल्यूशन इस्तेमाल किया है। कॉपर सल्फेट का, जो कॉपर सल्फेट का सोल्यूशन अगर इस्तेमाल कर रहा हूँ तो इसमें भी दो ही आयन पैदा होंगे। एक हमारे पास कॉपर आयन पैदा होगा सी यू प्लस टू और साथ में S O four minus two ion पैदा होगा। ये हमारे पास आयन हर एक हाफ सेल के अंदर पैदा हो रहे थे, दो तरह के आयन्स। अब बात करते हैं, देखें कुछ मेटल आसानी से इलेक्ट्रॉन दे देती हैं और कुछ मेटल थोड़े से मुश्किल से, अ, मुश्किल से या डिफ़िकल्ट तरीके से इलेक्ट्रॉन देती हैं। अगर जिंक और कॉपर की बात की जाए तो इसमें से जिंक ऐसी मेटल है जो आसानी से इलेक्ट्रॉन लूज़ करने की सलाहियत रखती है कॉपर की निस्बत। जिंक और कॉपर को इकट्ठा करोगे ना तो जिंक आसानी से इलेक्ट्रॉन देती है एज़ कंपेयर टू कॉपर। तो यही बात मैंने यहाँ पर लिखनी है, zinc metal easily lose electron, easily lose electron. Zinc metal आसानी के साथ इलेक्ट्रॉन को लूज कर देती है। अब देखो इलेक्ट्रॉन लूज करेगी, हमारे पास हमने हमेशा जब भी कोई भी cell पढ़ते हैं मैंने कहा था वहाँ पे एक एनोड होगा एक कैथोड होगा। अब याद रखिएगा ज़रूरी नहीं है एनोड के ऊपर हमेशा पॉजिटिव चार्ज हो और ज़रूरी नहीं है कैथोड के ऊपर हमेशा नेगेटिव चार्ज हो। इट इज़ नॉट नेसेसरी, ये कभी भी ज़रूरी नहीं है, सही है। हम हमेशा एनोड उस चीज़ को नाम देते हैं जिसके ऊपर ऑक्सीडेशन होगी। बस ये बात आज आप अच्छे तरीके से याद रख लीजिए, रखिएगा। पहले भी बता दिए, जिसके ऊपर ऑक्सीडेशन होगी उसको हम नाम देंगे एनोड का, और जिसके ऊपर रिडक्शन होगी उसको हम नाम दे देते, दे देते हैं, जहाँ पर रिडक्शन होगी उसको हम नाम देंगे कैथोड का। क्या नाम देंगे? कैथोड का नाम दे रहे होते हैं। बस ये सिंपल सी बात आपने याद रखनी है, सही है। तो चलो अब देखो जिंक मेटल आसानी से इलेक्ट्रॉन लूज कर देती है, तो हम बात करते हैं कि जिंक आसानी से इलेक्ट्रॉन लूज करेगी और ये चेंज हो जाएगा जेड एन प्लस टू में और यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन निकल आएंगे। यानी कि यहाँ पे इस हाफ सेल में ये वाला रिएक्शन हो रहा था, जिंक आसानी से इलेक्ट्रॉन लूज करता है, लूज करने के बाद दो इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकाल देता है और जिंक आयन बन के ये वाली चीज़ सोल्यूशन के अंदर चली जाती है। और यहाँ से जो इलेक्ट्रॉन निकलते हैं, यहाँ पे देखो इलेक्ट्रॉन बन रहे हैं, इसी वजह से हम यहाँ पे कहते हैं नेगेटिव चार्ज है। जहाँ पे इलेक्ट्रॉन की कंसंट्रेशन ज़्यादा होगी वहाँ पे नेगेटिव चार्ज होगा, याद रखिएगा। यहाँ पे इलेक्ट्रॉन बन रहे हैं, यहाँ पे देखो इलेक्ट्रॉन क्या हो रहे हैं, यहाँ पे बन रहे हैं, इसलिए हमने यहाँ पे कहा जी इस हाफ सेल के ऊपर नेगेटिव चार्ज होगा। और यहाँ पे देखो लूज ऑफ इलेक्ट्रॉन हो रहा है, इसलिए हम इसको नाम देंगे ऑक्सीडेशन का, और जहाँ पे ऑक्सीडेशन होती है उसको हम नाम देते हैं एनोड का। मतलब ये वाला साइड हमारे पास act as a anode. So यहाँ पे चेक कर लो कौन सा चार्ज आया, नेगेटिव चार्ज आया। हमने एनोड का नाम दिया ऑक्सीडेशन या रिडक्शन की वजह से, और चार्ज जो हम दे रहे होते हैं वो इलेक्ट्रॉन की अकोमुलेशन की वजह से दे रहे होते हैं। जहां पे चार्ज पैदा होगा, इलेक्ट्रॉन पैदा होंगे, उसको नेगेटिव चार्ज ही हमेशा यूज़ कर रहे होते हैं। सही है।
Oxidation occur, oxidation occur, यहाँ पे ऑक्सीडेशन हो रही है, दैट्स वाई, इसी वजह से, दैट्स वाई, इसी वजह से वी या दैट्स वाई जिंक मेटल, जो जिंक मेटल होगी is act as, is act as anode, ये एनोड के तौर पे काम करेगी। तो ये सिंपल सी बात आपने याद रखनी है। और एनोड के ऊपर कौन सा चार्ज आ रहा है, यहाँ पे नेगेटिव आ रहा है। अब यही जो इलेक्ट्रॉन यहाँ से पैदा होते हैं, पैदा होने के बाद यहाँ से इस साइड की तरफ लोअर, देखें यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक कंसंट्रेशन ज़्यादा है, इस साइड में इलेक्ट्रॉनिक कंसंट्रेशन कम है, इसलिए हायर से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ मूव करना शुरू कर देंगे। यहाँ से जब गुजरेंगे, गुजरने के बाद मैंने कहा था कि इलेक्ट्रॉन के फ्लो की वजह से करंट पैदा होता है। यहाँ पे इलेक्ट्रॉन फ्लो होने शुरू हो गए हैं, इसलिए यहाँ पे करंट पैदा होगा। और यहाँ पे गैल्वानोमीटर में थोड़ी बहुत डिफ्लेक्शन नज़र आएगी। गैल्वानोमीटर में आपको थोड़ी बहुत डिफ्लेक्शन नज़र आ रही होती है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे करंट पैदा हो रहा है, जिंक इलेक्ट्रॉन लूज़ कर रहा है जो कि मूव कर रहे हैं, और फ्लो की वजह से हमारे पास करंट पैदा होता है। इसके बाद जो कॉपर, अब देखो इसके अंदर ना कुछ आयंस हैं, मैंने कहा इस सोल्यूशन ये सारे के सारे इलेक्ट्रॉन आते हैं और यहाँ पे आके जमा होने शुरू हो जाते हैं, यहाँ पे आते हैं। और यहाँ पे देखो कॉपर प्लस टू आयंस हैं, ये कॉपर प्लस टू आयन जो सोल्यूशन के अंदर हैं, यही इसकी तरफ देखो कॉपर प्लस टू आयन सोल्यूशन के अंदर है, ये यहाँ पे जाकर अकोमुलेट होना शुरू हो जाते हैं, यहाँ से जाके इस इलेक्ट्रोड के ऊपर अकोमुलेट होना शुरू हो जाते हैं। सो हमारे पास जो नेक्स्ट काम आपने यहाँ पे याद रखना है, copper metal, sorry copper plus two ions, plus two ions has ability, has ability to gain electron, to gain electron, electron हासिल करने की सलाहियत होती है। जब ये वाला इलेक्ट्रॉन हासिल कर सकते हैं तो यहाँ पे देखो सी यू प्लस टू, दो इलेक्ट्रॉन लेंगे, दो इलेक्ट्रॉन लेने के बाद किस में चेंज होने हैं, कॉपर में। और जहाँ पे इलेक्ट्रॉन का गेन होता है उसको हम नाम दे रहे होते हैं रिडक्शन का। हेयर रिडक्शन अकर, यहाँ पे रिडक्शन हो रही है, इसी वजह से हम नाम दे रहे हैं रिडक्शन अकर। यहाँ पे रिडक्शन हो रही है कहाँ पे, इस हाफ सेल में जहाँ पे रिडक्शन होती है, मैंने कहा था उसको क्या नाम देते हैं, कैथोड का। मतलब इस साइड वाला जो हमारे पास cell है ये वाला, ये हमारे पास एक्ट करेगा कैथोड के तौर पे। किस तौर पे काम करेगा, कैथोड के तौर पे। देखो नेगेटिव चार्ज हमेशा मूव कर रहा है टुवर्ड पॉजिटिव, इसलिए ये वाले इलेक्ट्रॉन इस साइड पॉजिटिव साइड की तरफ अट्रैक्ट, अट्रैक्ट हो रहे थे, यानी कि यहाँ पे कैथोड के ऊपर कौन सा चार्ज है, पॉजिटिव है। So it act as, it act as cathode, इसी वजह से ये कैथोड के तौर पे काम कर रहा होता है। सही, यहाँ पे अगर गौर करोगे ना तो हमारे पास एक इक्वेशन ये बन रही है, एक इक्वेशन ये बन रही है। अगर मैं ओवरऑल इक्वेशन लिखूँ ना, ओवरऑल इक्वेशन किस तरह लिखेंगे, the overall equation will be, the overall equation Will be overall equation किस तरह लिखते हैं, देखो मैं पहले वाली इक्वेशन सेम एज इट लिख रहा हूँ, Z N plus two plus two electron. इसके बाद सेकंड वाली इक्वेशन भी यहाँ पर लिख रहा हूँ, C U plus two plus two electron. ये चीज़ चेंज हो रही है किसमें, सी यू में। अब हमेशा ये होता है कि अगर आप दो इक्वेशन को जमा करना चाहते हो, ऐड करना चाहते हो, तो जो चीज़ प्रोडक्ट में और जो चीज़ रिएक्टेंट में, इसको आप कैंसिल कर सकते हो। यहाँ पे ये वाली चीज़ प्रोडक्ट में है और यहाँ पे ये वाली चीज़ रिएक्टेंट में, दो इलेक्ट्रॉन प्रोडक्ट और दो इलेक्ट्रॉन रिएक्टेंट में। सो आप इस चीज़ को कैंसिल करो, बाकी ओवरऑल जो एरो के इस साइड पे चीज़ें उनको उठा के इस साइड पे लिख दो, सी यू प्लस टू है, साथ में जिंक है, इस साइड पे जेड एन प्लस टू है और साथ में हमारे पास कॉपर बन रहा है। सही। अब देखो यहाँ से इलेक्ट्रॉन ऐसा ऐसा मूव होते होते यहाँ पे आके जमा होने शुरू हो जाते हैं। इस साइड पे पॉजिटिव चार्ज आ जाता है, इस साइड पे नेगेटिव चार्ज आ जाता है। अगर आप साल्ट ब्रिज नहीं लगाते तो चार्ज के अकोमुलेशन इस साइड पे होना शुरू हो जाती है, जिसकी वजह से गैल्वानोमीटर में कुछ वक्त के लिए करंट पैदा होगा, बाद में ख़त्म हो जाएगा। सो चार्ज के अकोमुलेशन से प्रिवेंट करने के लिए हम यहाँ पे साल्ट ब्रिज का इस्तेमाल कर रहे होते हैं। सही ये था ये हमारे पास वर्किंग किस चीज़ की, voltaic cell की। ये था हमारे पास एक सिंपल सा लेक्चर। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। इसका एक स्क्रीनशॉट लाजमी ले लीजिएगा।